फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बिल्कुल न्यू ट्रिक से ढाबा स्टाइल कढ़ी पकौड़ा। जी हाँ दोस्तों, बहुत से लोगों के ना पकौड़े बहुत ज़्यादा टाइट हो जाते हैं, तो आज मैं आपके लिए बहुत ही सॉफ्ट पकौड़े वाली कढ़ी लेके आई हूँ गाइस। बहुत ही नया तरीका है और जो तड़के में डालने वाले हैं ना गाइस, उससे तो चार चांद लग जाएंगे। बिल्कुल ढाबा स्टाइल हमारे घर में कढ़ी पकौड़ा बनके तैयार हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, देरी किस बात की, करते हैं अपना video start. Hello everyone, welcome back to my channel kunj ki rasoi. सो दोस्तों, बनाते हैं बिल्कुल सॉफ्ट नरम नरम ढाबा स्टाइल kadhi pakora. So friends, ढाबा वाली कढ़ी पकौड़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम पकौड़ी बनाएंगे। तो एक कटोरा ले लिया और इसमें हमने एक कटोरी बेसन डाल दिया है। और अब यहाँ पे हम दो प्याज मैंने लंबे साइज़ में कट करके रखी थी तो वो डाल दूँगी। और फ्रेंड्स, यहाँ पे ना मैंने दो हरी मिर्ची भी कट करके डाल दूँगी। फ्रेंड्स, अगर तीखा आप ज़्यादा खाना चाहो तो आप हरी मिर्ची ज़्यादा भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे, इससे देखने में भी अच्छी लगेंगी पकौड़ियाँ, खाने में भी टेस्टी लगती हैं। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा हींग भी डालेंगे, उससे क्या होगा, फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, खाने में स्वाद लगती हैं पकौड़ियाँ। एक चौथाई चम्मच डाल देंगे यहाँ पे हल्दी पाउडर, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा पकौड़ी में। और अब यहाँ पे लाल मिर्ची डाल देंगे आधी चम्मच। और फ्रेंड्स, आप चाहो तो आप मिर्ची ज़्यादा डाल सकते हैं, जो भी तीखा खाते हो आप, जैसा भी स्वाद अनुसार डालेंगे नमक, जैसा भी नमक आप खाते हो वैसा डाल के और सारी चीज़ें अच्छे से मिला लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप ढाबा वाला स्वाद चाहते हो ना तो पकौड़ी में प्याज ज़रूर डालना, और जो नहीं भी खाते हैं प्याज तो आप सिंपल भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने प्याज वाली पकौड़ी बनाई है, इससे ना बिल्कुल ढाबा वाला स्वाद आता है। तो चलिए थोड़ा थोड़ा पानी करके ना अब इसको अच्छे से हम एक बैटर बना लेंगे। फ्रेंड्स, बहुत से लोगों की ना कढ़ी में जो पकौड़ी डालते हैं वो टाइट क्यों रह जाती है, क्योंकि वो ना बैटर बहुत ज़्यादा टाइट बनाते हैं। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ज़्यादा टाइट नहीं करा है। सॉफ्ट बैटर बनाएंगे तो सॉफ्ट सॉफ्ट पकौड़ी बनेंगी आपकी। तो चलिए इसका सॉल्यूशन मैंने आपको बता दिया। अब इनको फ्राई करेंगे, इसको ले चलते हैं अपनी गैस की तरफ। फ्रेंड्स, गैस पे हमने कढ़ाई रख दी है, फ्लेम को ऑन कर दिया और यहाँ पे मैंने सरसों का तेल डाल के, चलिए दोस्तों पहले इसको अच्छे से हम तेल को गर्म होने देते हैं। लीजिए फ्रेंड्स, तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इस तरीके से छोटी-छोटी हम पकौड़ियाँ बनाएंगे और इसमें डाल देंगे तेल में। आप देख सकते हैं बैटर हमारा कितना मतलब पतला है, सही है, मतलब इससे ना हमारी जो पकौड़ियाँ हैं बिल्कुल सॉफ्ट बनेंगी। तो इस तरीके से गाइस छोटी-छोटी पकौड़ियाँ मैं डाल दूँगी। और फ्रेंड्स, ये वाली पकौड़ियाँ ना बड़ी स्वाद लगती हैं कढ़ी में, आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसी तरीके से ना मैं सारी पकौड़ियाँ एक साथ ही डाल दूँगी, क्योंकि जो हमारी कढ़ाई में तेल थोड़ा ज़्यादा है इसलिए मैं एक साथ ही फ्राई कर लूँगी ये सारी पकौड़ियाँ। ये देखिए, आप देख सकते हैं सारी पकौड़ियाँ इसमें पड़ चुकी हैं। तो चलिए दोस्तों, नीचे से इसको ना अच्छे से फ्राई कर लेते हैं पकौड़े को, फिर चेक करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, नीचे से अच्छे से फ्राई हुई हैं तो मैं ना क्या करूँगी, स्पैचुला ले लूँगी और उलट पलट करके इसको फ्राई करूँगी। ये देखिए, आप देख सकते हैं मैं इसको उलट पलट कर रही हूँ। तो लीजिए, मैंने गाइस बहुत ही अच्छे से इसको ना पलट दिया है। तो चलिए एक दूसरी तरफ से भी अच्छे से इसको फ्राई कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं दोनों तरफ से ना हमारी जो पकौड़ियाँ बहुत ही बढ़िया से फ्राई हो चुकी हैं, एकदम परफेक्ट सॉफ्ट सॉफ्ट पकौड़ी बन के तैयार हो चुकी है। तो चलिए मैं इसको अच्छे से तेल निचोड़ते हुए निकाल लूँगी। ये देखिए, आप देख सकते हैं।
तो ये लीजिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि बिल्कुल परफेक्ट हमारी कढ़ी के लिए पकौड़ी बनके तैयार हो चुकी हैं। और मैं आपको ना इसको तोड़ के भी दिखाऊंगी कि ये कितनी सॉफ्ट बनी है। लेकिन गाइस बहुत ज़्यादा गर्म हो रही हैं, मेरे से पकड़ी भी नहीं जा रही। ये देखिए बहुत ज़्यादा, ये देखिए अंदर से आप देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट बनी है हमारी पकौड़ी। तो ये कढ़ी में डाल के भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगी। तो चलिए अब इसको साइड कर लेते हैं, अब कर लेते हैं दूसरी तैयारी। सो फ्रेंड्स, अब हम कढ़ी का घोल बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे एक मैंने कटोरा ले लिया है और यहाँ पे मैं दो बड़े चम्मच डाल दूँगी बेसन, ठीक है। बेसन यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच डाल दिया है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ज़्यादा हमें कोई मसाले इसमें नहीं डालने हैं, बहुत ही अच्छे नए तरीके से बनाएंगे। तो चलिए पहले क्या करूँगी, यहाँ पे हम एक चौथाई चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर, क्योंकि कढ़ी में ज़्यादा हल्दी पाउडर अच्छी नहीं लगती। थोड़ा सा हींग डाल देंगे और अब इन दोनों चीज़ को ना अच्छे से बेसन में मिला लेंगे, ठीक है। तो लीजिए बहुत ही अच्छे से ये मिल गया है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो इसमें हमने पकौड़ियाँ बनाई थी ना, वही डोंगा ले लेंगे और इसमें ना मैं मट्ठा डाल दूँगी। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे मैंने छाछ ली है, बहुत से मट्ठा कहते हैं, छाछ कहते हैं। तो मैंने इसमें अच्छे से मतलब डाल दिया। तो यहाँ पे पूरा एक गिलास मट्ठा है हमारा, एकदम गाढ़ा गाढ़ा वाला। तो इसमें जितना भी बेसन था ना वो मैंने अच्छे से निकाल लिया है। अब ये देखिए मैंने बेसन में डाल दिया ये, और इसको ना अच्छे से हम फेंटेंगे ताकि इसमें लम्स ना हो, यानी गांठें ना हो, क्योंकि गांठें बहुत जल्दी पड़ जाती हैं। तो इसको ना विस्कर से अच्छे से फेंटेंगे। लीजिए आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, पहले मैं इसको अच्छे से फेंट के तैयार कर लेती हूँ। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने मठा में ना बहुत ही अच्छे से बेसन को फेंट लिया है। तो फ्रेंड्स, जितना हमारा मठा था ना उतना ही मैं गिलास, मतलब एक गिलास हमारा मठा था तो एक गिलास यहाँ पे पानी डाल दिया है, क्योंकि जो छाछ था ना हमारा मट्ठा जो था थोड़ा खट्टा था, ठीक है। तो ज़्यादा खट्टी भी कढ़ी अच्छी नहीं लगती, आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, खट्टी जैसे भी खाते हो आप उस, उस हिसाब से आप पानी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने पूरा एक गिलास पानी डाल दिया है, इसको अच्छे से मिला लिया है। तो चलिए कढ़ी का हमारा बिल्कुल घोल बन के तैयार हो चुका है। तो इसको हम छौंकेंगे, उसके बाद चलते हैं अपनी गैस की तरफ। सो फ्रेंड्स, गैस पे कढ़ाई रख दी है, फ्लेम को ऑन कर दिया और यहाँ पे मैंने रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। तो चलिए दोस्तों, पहले इसको ना अच्छे से हम गर्म होने देते हैं ऑयल को। लीजिए फ्रेंड्स, ऑयल बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। तो सबसे पहले यहाँ पे हींग डालेंगे। फ्रेंड्स, जितनी हींग डालेंगे ना कढ़ी में उतना ही स्वाद बढ़ के आता है। और एक चम्मच डाल देंगे जीरा और जीरे को अच्छे से तड़कने देंगे। फ्रेंड्स, जीरा अच्छे से तड़क गया है ना, तो जो हमने बेसन का घोल तैयार करा था ना वो तुरंत के तुरंत इसके साथ डाल के और इस स्पैचुला से कंटिन्यू चलाना है। फ्रेंड्स, बिल्कुल भी नहीं रोकना है, क्योंकि अगर आपने रोक दिया ना तो इसमें मट्ठा होता है ना वो फट जाता है, इसलिए हमें कंटिन्यू चलाना होता है। तो फ्रेंड्स, फिर से मैंने एक गिलास पानी डाल दिया है, यानी कि एक गिलास मट्ठे में मैंने दो गिलास पानी डाला है, क्योंकि अभी ये कढ़ेगी ना तो इसलिए थोड़ी गाढ़ी होती है कढ़ी, इसलिए मैंने यहाँ पे दो गुना पानी ज़्यादा डाला है, ठीक है। तो इसको ना कंटिन्यू चलाते रहना है ताकि ये अच्छे से हमारे, और तब तक चलाना है जब तक इसमें खद के ना जाएँ, और इसको ना हाई फ्लेम पे चलाना है, ठीक है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हाई फ्लेम पे मैंने चलाते चलाते इसमें बहुत ही अच्छे से खद के आ चुके हैं, आप देख सकते हैं। ये देखिए परफेक्ट। और देखिए आप ना देखना कि पहले कलर कैसा था कढ़ी का, और देखो चेंज होता जा रहा है अब कलर, क्योंकि इसमें हल्दी चढ़ती है, ज़्यादा चढ़ती है, इसलिए मैंने इसमें ज़्यादा हल्दी नहीं डाली थी। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये खद के लग रहा है। अब यहाँ पे थोड़े से ना हरे धनिया की पत्तियाँ डालेंगे, इससे क्या होगा, इसमें खुशबू भी अच्छी आ जाएगी और देखने में भी हमें जो हमारी कढ़ी है ना बहुत ही स्वाद लगेगी।
तो चलिए दोस्तों, अब लो फ्लेम पे कर देते हैं और इसको अच्छे से कढ़ने देते हैं। इतने हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, तड़के में हमने क्या करा था, यहाँ पे मैंने एक चम्मच ले लिया था कूटा हुआ धनिया, यानी कि मैंने जो धनिया था ना वो पिसा हुआ नहीं लिया, साबित जो धनिया होता है ना उसको मैंने कूट लिया था, तब मैंने लिया है। इससे बहुत ही टेस्ट आता है कढ़ी में। और फ्रेंड्स, आधी चम्मच मैंने मेथी दाना लिया है, इससे भी बहुत ही बढ़िया तड़के में स्वाद आता है। और यहाँ पे मैंने दो प्याज ले ली थी, लंबे साइज़ में कट कर ली है फ्रेंड्स। और यहाँ पे मैंने ना जो लहसुन की गांठ थी ना तो वो पूरी ही डाल दी थी मैंने, और उसको ना लंबे साइज़ में कट कर लिया था फ्रेंड्स। जितना लहसुन डालेंगे ना आप कढ़ी में उतना ही स्वाद आता है, बिल्कुल ढाबा वाला स्वाद आता है। थोड़ी सी मैंने हरे धनिया की पत्तियाँ भी काट ली हैं यहाँ पे। और यहाँ पे तीन चार मैंने लाल साबित वाली मिर्च ली है, इससे गाइस देखने में बहुत सुंदर लगती है और जब खाने में जब ये लाल मिर्ची आती है ना, जब तल के आती है तो भाई बहुत ही मज़ा आता है। तो चलिए तड़का हमारा, तड़के के लिए हमारा सारा सामान तैयार हो चुका है और जो हमारी कढ़ी है ना वो भी अच्छे से खदक गई होगी ना, तो उसको चेक करते हैं। सो फ्रेंड्स, ये लीजिए, चारों तरफ से मलाई पड़ रही है और इसके ऊपर भी मलाई पड़ रही है। इसका मतलब ये है कि जो हमारी कढ़ी है ना बहुत ही अच्छे से कड़ रही है। तभी हम और ज़्यादा इसको खदकाएंगे, जितनी अच्छे से खदकाएंगे ना उतनी टेस्टी बनती है। इस बीच में हम क्या करेंगे, जो हमने पकौड़ी बनाई थी ना वो पकौड़ियाँ डाल देंगे। पहले नहीं डालना, बाद में डालना जब अच्छे से खदक जाए, ताकि ना ये अच्छे से इसमें फूल जाएगी। ये देखिए, अगर पहले डाल देंगे ना तो फिर वो घुल जाएगी, तो हमें घोलना नहीं है, हमें पूरी साबुत की साबुत हमें पकौड़ी ही रखनी है, ठीक है। तो यहाँ पर सारी पकौड़ी डालनी है। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से फिर से मैंने खदका लगाया और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया हमारी कढ़ी बन के तैयार हुई है, बहुत ही बढ़िया। चारों तरफ से नीचे से भी मतलब मलाई पड़ गई है, चारों तरफ से भी मलाई पड़ गई है। इसका मतलब ये है कि जो हमारी कढ़ी है ना एकदम परफेक्ट खदकी है। तो फ्रेंड, जितनी आप कढ़ी को कढ़ाएंगे ना उतनी ही टेस्टी बनती है। तो चलिए अब इसको हम फ्लेम को ऑफ कर देते हैं, इसको ना गैस पे से उतार देते हैं। अब इसमें तड़का लगाएंगे। सो फ्रेंड्स, गैस पे हमने एक पैन रख के फ्लेम को ऑन कर दिया है। यहाँ पे हमने डाल दिया है रिफाइंड ऑयल। फ्रेंड्स, आज मेरे पास ना रिफाइंड ऑयल ही है, क्योंकि मेरे पास आज तेल ख़त्म हो गया था, नहीं तो तेल की बहुत अच्छी बनती है। अगर आपके पास तेल हो ना तो तेल ज़रूर डालिएगा गाइस। तो चलिए पहले हम इसको रिफाइंड ऑयल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। लीजिए फ्रेंड्स, ऑयल अच्छे से हमारा गर्म हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो अब सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले हम लहसुन डालेंगे, क्योंकि लहसुन ना बहुत जल्दी वो हो जाता है, मतलब <laughs> जल जाता है मतलब। तो इसको ना लो फ्लेम पे ही हमने अच्छे से भूनेंगे लहसुन को, आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, पहले मैं इसको अच्छे से भून लेती हूँ। सो फ्रेंड्स, लहसुन अच्छे से भुन गया तो यहाँ पे कूटा हुआ धनिया और मेथी दाना डाल देंगे और इसको ना अच्छे से पहले हम मिलाएंगे। ये देखिए, अब अच्छे से मिलाने के बाद फ्रेंड्स साथ के साथ हम क्या करेंगे, प्याज भी डाल देंगे। ये देखिए, प्याज हमने डाल के और इसको अच्छे से मिला देना है पहले, ये देखिए, और इसको ना अच्छे से सारी चीज़ों को एक साथ ही भून लेंगे। सो फ्रेंड्स, प्याज हाफ फ्राई हो चुकी है, तो यहाँ पे हमने जो साबित लाल मिर्च है ना वो डाल देनी है। हमने पहले क्यों नहीं डाली, क्योंकि हम पहले डालते तो फ्रेंड्स तेल ज़्यादा गर्म होता है और फिर हम डालते ना तो ये फिर बिल्कुल काली पड़ जाती है, तो हमें काली नहीं करनी है, ये थोड़ा लाल लाल होती है ना वही अच्छी लगती है, तो इसलिए मैंने ये बाद में डाली है, हाफ फ्राई प्याज में डाल दिए, थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल दिया है इसी बीच में, ठीक है। अब इसको अच्छे से हम मिला लेंगे और इसको थोड़ा सा भूनेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है, अब हमें इसको थोड़ा सा ही भूनना है। तो चलिए इसको पहले थोड़ा सा हम भून लेते हैं।
तो लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे से हमारी सारी चीज़ें भून के तैयार हो चुकी हैं। और लाल मिर्च आप देख सकते हैं साबित वाली, बिल्कुल भी काली नहीं पड़ी ना, तो हमें इस तरीके से कलर रखना है। अब यहाँ पे एक चम्मच भर के डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च और इसको अच्छे से मिलाएंगे, फ्लेम को ऑफ कर देंगे और फटाफट से हम कढ़ी में लगाएंगे एकदम झटपट से तड़का। ये देखिए गाइस, बहुत ही बढ़िया हमने तड़का लगा दिया है, बिल्कुल ढाबा स्टाइल। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन लग रहा है देखने में। तो साथ के साथ यहाँ पे हरे धनिए की पत्तियाँ भी डाल देंगे फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया लुक आता है। और फ्रेंड्स मैं ना नमक डालना भूल गई थी उस दौरान, क्योंकि हमने पहले नमक इसलिए नहीं डाला क्योंकि कढ़ी खट्टी हो जाती है, हमें एंड में डालना था, बट मैं भूल गई थी, तो मैंने अब डाल दिया है। आप ज़रूर डालिएगा गाइस, मैं भूल गई थी। तो लीजिए हमारी कढ़ी जो है बन के तैयार हो चुकी है, बिल्कुल ढाबा स्टाइल। तो चलिए इसको एक बाउल में सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स लीजिए गर्मा गर्म हमारी बिल्कुल ढाबा स्टाइल कढ़ी पकौड़ा बन के तैयार हो चुकी है। लुक आप देख सकते हैं कितना सुंदर आया, जितना सुंदर है गाइस उतना खाने में इतना टेस्टी लगती है ये कढ़ी पकौड़ा। बहुत ही बेहतरीन ढाबा की, मतलब ढाबा से भी अच्छी बनती है गाइस। एक बार ट्राई ज़रूर करना, थोड़ी जबान भी लड़खड़ा रही है, बस देखते लग रहा है ना मुंह में पानी आ रहा है, तो ऐसा लग रहा है फटाक से खा ले। तो फ्रेंड्स आप इसको चावल के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, बहुत ही लजीज लगती है भाई, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। मेरे घर में सब खाते हैं चावल के साथ कढ़ी और बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार ट्राई करना, बहुत ही अच्छी लगती है, बिल्कुल ढाबे स्टाइल। तो फ्रेंड्स आज की हमारी कढ़ी पकौड़े की रेसिपी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, भर भर के लाइक कर देना, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि कढ़ी पकौड़े की आपको रेसिपी ढाबे स्टाइल से कैसी लगी। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी अपने घर में बनाकर खा सकें और एंजॉय कर सकें। फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से thank you so much. बड़े हो तो आशीर्वाद देना, ढेर सारा प्यार देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.